हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे unit 4 आपका English marigold से once I saw a little bird. एक बार की बात है कि मैंने क्या देखी, एक little bird देखी, यानी छोटी सी पक्षी देखी। ये आपका लेसन का नेम है, ठीक है। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये आपकी एक पोयम है, स-, ये कह रहे हैं sing and enjoy this poem. इस पोयम को सुनो, गाओ और एंजॉय करो। तो सबसे पहले इसमें लिखा हुआ है once I saw a little bird. एक बार की बात है, मैंने एक छोटी सी पक्षी को देखा। ठीक है, किसको देखा? छोटी सी पक्षी को। ये बच्चा कहता है कम हॉप हॉप हॉप, और वो पक्षी आया और हॉप करने लगा। हॉप मीन्स क्या होता है बच्चों? उछलना। ठीक है, तो ये बच्चा कहता है कि पक्षी आया और उछलने लगा। फिर क्या होता है, आई क्राइड, मैं रोया। Little bird will you stop stop stop. और ये बच्चा कहता है कि जब मैं रोया तो मैंने little bird से कहा कि will you please stop, तुम रुकने का कष्ट करोगे, रुकोगे तुम? लेकिन पक्षी तो रुका नहीं। फिर क्या हुआ, I was going to the window, और बच्चा बोला कि जब मेरी विंडो पे वो पक्षी हॉप कर रहा था और रुक नहीं रहा था तो मैं क्या किया, I was going to the window. Window means खिड़की। तो ये बच्चा कहता है कि मैं फिर अपनी खिड़की पे गया और खिड़की पे मैं गया टू से, तो मैंने क्या कहा, how do you do. मैं खिड़की पे ये कहने के लिए गया था कि how do you do. How do you do मतलब क्या होता है बच्चों, कि तुम कैसे हो। ठीक है, तो ये बच्चा जो है वो उस छोटे से पक्षी से कहता है कि तुम कैसे हो। लेकिन क्या होता है, but he shook his little tail and away he flew. ठीक है, अब देखो बेटा, बट, बट मीन्स होता है लेकिन। क्या होता है बट मीन्स लेकिन। इन वर्ड मीनिंग को आप अपनी कॉपी में लिखते जाएंगे। ठीक है, but he shook his tail, और पक्षी ने क्या किया, अपनी टेल को हिलाया, शेक किया। ठीक है, जैसे आप बोलते हैं ना शेक शेक शेक, तो शेक मीन्स होता है हिलाना, तो उसी का सेकंड फॉर्म है शुक। ठीक है, तो ये बच्चा कहता है कि बर्ड ने क्या किया, अपनी टेल को हिलाया, his little tail, अपनी छोटी सी पूंछ को। टेल मीन्स क्या होता है बच्चों, पूंछ। तो छोटे से पक्षी ने क्या किया, अपनी टेल को हिलाया, एंड अवे ही फ्ले, और वो क्या हो गया, उड़ गया, भाग गया वहां से। ठीक है, बहुत तेजी से उड़ गया। तो ये एक छोटी सी पोयम थी आपकी, once I saw a little bird.
Come hop hop hop. I cried little bird, will you stop stop stop? I was going to the window to say how do you do, but he shook his little tail and away he flew. ठीक है, तो ये थी आपकी पोयम। बच्चों <clears throat> अभी इसमें कुछ न्यू वर्ड है तो हम लोग न्यू वर्ड्स को करेंगे। सबसे पहले लिखा हुआ है bird. सबसे पहला क्या है? Bird. Bird means पक्षी। सेकंड है हॉप। हॉप मीन्स उछलना। फिर है स्टॉप। स्टॉप मीन्स रुकना। और फिर है आपका टेल। टेल मीन्स होता है पूंछ। और फिर है विंडो। विंडो मीन्स खिड़की। विंडो मीन्स क्या होता है? खिड़की। तो ये आपके कुछ न्यू वर्ड थे। अब हम लोग क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज को कंप्लीट करते हैं। तो ये आपके क्वेश्चन आंसर हैं। चलो पहला हम देखते हैं let's read में क्या लिखा हुआ है। The bird flies out of the window. जो bird थी वो विंडो के बाहर उड़ रही थी। और सेकंड आपका है we must stop cutting trees. We must stop cutting trees. Stop means होता है बेटा रोकना, ठीक है। तो हमें ट्रीज़ को कट होने से रोकना चाहिए। ट्री मीन्स क्या होता है बच्चों? पेड़, ठीक है। तो हमें ट्रीज़ को कट होने से क्या करना चाहिए? रोकना चाहिए, क्योंकि जो ट्रीज़ होते हैं बर्ड्स उनके ऊपर अपना घोंसला बनाते हैं और रहते हैं। और अगर ट्रीज़ नहीं होंगे तो ना बर्ड्स रह पाएंगे उनके ऊपर और ना वो घोंसला बना पाएंगे, वो उनका घर होता है, ठीक है। तो जिस तरह हमारा घर रहता है उसी तरह बर्ड्स का भी घर होता है ट्रीज़। अब क्वेश्चन नंबर वन है बेटा आपका, What did the child see? बच्चे ने क्या देखा? What did the child see? बच्चे ने क्या देखा? तो क्या देखा था बच्चे ने? Little bird, ठीक है। क्या देखा बच्चे ने? Little bird, यानी एक छोटा सा पक्षी। सेकंड क्वेश्चन है आपका, आपका ये आंसर है यहाँ पे लिखा हुआ है the child saw a little bird, बच्चे ने छोटा सा पक्षी देखा। और सेकंड क्वेश्चन है आपका, what was the little bird doing? जो little bird थी, छोटी सी पक्षी थी, वो क्या कर रही थी? और आंसर आ जाएगा आपका the little bird sat upon a window. जो little bird थी वो विंडो पर बैठी हुई थी, ठीक है। अब let's talk में देखते हैं, आपका क्वेश्चन नंबर वन है let's talk में, do you see any bird around your school और your house? क्या तुमने अपने स्कूल और घर के आसपास किसी bird को देखा है? तो आप कहोगे यस, क्योंकि आपके घर के आसपास तो bird रहती हैं। और अगर आपके, आपने अपने घर के आसपास या स्कूल के आसपास bird को नहीं देखा है तो आप लिखोगे नो। तो ये आपके आंसर आ जाएंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है आपका कि you can write the answer as per your choice. आप अपनी चॉइस से अपना आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर टू आता है, have you tried talking to them? क्या आपने bird से बात करने की कभी कोशिश की है?
तो आपका आंसर भी अपनी चॉइस के हिसाब से यहाँ पे आ जाएगा। या तो आप लिखोगे yes I have try talking to bird whenever they come and sit sit on my window. अगर बर्ड्स आपकी विंडो पे आके बैठते हैं और आपने उनसे बात करने की कोशिश की है तो इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा, और अगर नहीं तो आप लिखोगे नो। ठीक है, ओके। नेक्स्ट है आपका लेट्स डू में question number one, join the letters from A to Z. और ये आपके बुक में है बेटा, नेक्स्ट पेज में, उसे आप अपनी पेज में ही एक्टिविटी करोगे। आपको ए से जेड तक के सारे लेटर्स को ज्वाइन करना है। ठीक है, <clears throat> तो ये आपकी एक्टिविटी कंप्लीट हुई। बच्चों, इसी तरह की और वीडियोस के लिए आप फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबा दो और हाँ, अपने दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर कर दो। और बच्चों, साथ ही साथ मैं इतना भी बता दूं, अगर आपने बाकी यूनिट की भी वीडियोस देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए हैं बेटा, आप उन पे जाके क्लिक कर सकते हैं। Thank you.